ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। दोस्तों, आज मैं आपको चैत्र अमावस्या से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। एक साधारण सा उपाय बताने जा रहा हूँ। यह उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। इस उपाय के करने से आपको विशेष लाभ मिलेगा। अमावस्या के दिन अनेक उपाय किए जाते हैं, उन सब का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति अमावस्या के दिन इन साधारण उपायों को करते हैं, उनकी हर मनोकामना पूरी होती है। अमावस्या के दिन पितरों का पूजन किया जाता है। अमावस्या के दिन भगवान की पूजा की जाती है। अमावस्या के दिन दान पुण्य किया जाता है। अमावस्या के दिन जो भी पूजा पाठ करे, उनका कई गुना फल प्राप्त होता है और उतना ही महत्व होता है अमावस्या की रात को। सुबह जब आप पूजा कर लें, सूर्यदेव को अर्घ दे लें पहले, उसके बाद में आपको भगवान शिव विष्णु जी का पूजन करना है। उसके बाद में करना है आपको पितरों की पूजा। पितरों की पूजा का विशेष महत्व होता है, क्योंकि हम पितरों की पूजा करते हैं तो पितृ प्रसन्न होकर के हमें आशीर्वाद देते हैं। हमारे पूर्वज हमारे ऊपर प्रसन्न रहते हैं कि हमारे वंशज हमें याद कर रहे हैं। उनका आशीर्वाद दोस्तों कभी खाली नहीं जाता। अगर आप पितरों की पूजा नहीं करते हैं, पितरों को नहीं मानते हैं, तो उनके जो क्रोध है उसका सामना आपको करना पड़ेगा, जिससे आपको कई प्रकार की परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो सुबह आप पितरों के नाम से पीपल वृक्ष के नीचे तर्पण करें, साथ ही पीपल वृक्ष की परिक्रमा करें, वहां पर मीठा चढ़ाएं, साथ ही दान पुण्य करें। दिन में पितरों के नाम से ब्राह्मण भोजन कराएं, चावल का दान, चीनी का दान, सफेद वस्त्र का दान, दूध का दान पितरों के नाम से यह दान जरूर करने चाहिए। इनका विशेष महत्व होता है। साथ ही रात को सूर्यास्त के बाद में आपको दीपक जलाना है, दीपक का उपाय करना है। थोड़े से चावल आपको लेने हैं और आपको चार दीपक तैयार करने हैं। पहला दीपक आपको पितरों की फोटो के सामने जलाना है। वहां पर आप थोड़े से चावल रख दे, उसके ऊपर दीपक रख दे, जला करके मनोकामना बोल करके। दूसरा दीपक आपको दक्षिण दिशा की तरफ घर के मेन दरवाजे पर जला दें। तीसरा पीपल वृक्ष के नीचे और चौथा भगवान शिव के सामने। यह दीपक आपको जलाने हैं। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी और दीपक के नीचे चावल आपको जरूर रखने हैं। तो इस वीडियो को शेयर करें और साथ ही उपाय करें, आपको विशेष लाभ मिलेगा।